नमस्कार दोस्तों, amit की रेमेडीज में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस video में जानेंगे कि जन्माष्टमी कब है, 18 अगस्त 2022 या फिर 19 अगस्त 2022। shubh muhurat, puja vidhi niyam, पारण का समय, सब कुछ इस video में जानेंगे। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार जन्माष्टमी का खास महत्व कहा गया है। यह पर्व सिर्फ हमारे भारत में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी कई जगह मनाया जाता है। जन्माष्टमी भगवान श्री कृष्ण के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार भगवान कृष्ण का जन्म भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को हुआ था। इस दिन भगवान श्री कृष्ण की कृपा प्राप्त करने के लिए सभी भक्त उपवास रखकर उनकी पूजा अर्चना करते हैं। आज हम आपको बताएंगे 2022 जन्माष्टमी की सही तिथि, पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, पारण का समय और जन्माष्टमी से जुड़े नियमों के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों, साल 2022 में कृष्ण जन्माष्टमी 18 और 19 अगस्त दोनों ही दिन मनाई जाएगी। अष्टमी तिथि आरंभ होगी 18 अगस्त रात नौ बजकर बीस मिनट पर और ख़त्म होगी 19 अगस्त रात दस बजकर उनसठ मिनट पर। साथ ही दोस्तों, पूजा का समय होगा 18 अगस्त रात बारह बजकर तीन मिनट से लेकर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक। दही हांडी का उत्सव 19 अगस्त को होगा। व्रत के पारण का समय होगा 19 अगस्त सुबह पाँच बजकर बावन मिनट। दोस्तों, जन्माष्टमी व्रत में अष्टमी तिथि को उपवास के साथ पूजा शुरू होता है और नवमी को पारण किया जाता है। अष्टमी तिथि को प्रातः स्नान आदि से निर्वृत होकर सभी देवी देवताओं को प्रणाम करके व्रत का संकल्प लिया जाता है। इसके बाद देवकी जी के लिए प्रसूति गृह बनाया जाता है और भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति को पालने में रखकर वहां पर कलश स्थापना किया जाता है। प्रतिमा को स्नान कराकर पीले वस्त्र आभूषण पहनाकर और माखन मिश्री का भोग लगाकर अंत में उन्हें झूला झुलाया जाता है और विधिवत पूजा संपन्न करके जन्माष्टमी व्रत में 12 बजे के बाद पारण किया जाता है। अगली सुबह नित्य क्रिया से निवृत्त होकर भगवान श्री कृष्ण की पूजा के करके पारण करें। दोस्तों, जन्माष्टमी व्रत के नियम जान लीजिए। जन्माष्टमी के दिन भगवान कृष्ण को माखन मिश्री, नारियल की बनी मिठाई का भोग लगाएं। जन्माष्टमी का व्रत अगले व्रत जन्माष्टमी का व्रत अगले दिन सूर्योदय होने पर पारण के बाद खोलें। जन्माष्टमी का पारण सूर्योदय के पश्चात अष्टमी तिथि और रोहिणी नक्षत्र के समाप्त होने के बाद करना शुभ होता है। जन्माष्टमी के दिन किसी का भी अनादर या अपमान ना करें। इस दिन किसी तरह के बड़े बुरे विचार जो है वो मन में ना लाएं। जन्माष्टमी के दिन पूजा में लाल या फिर पीले रंग के कपड़े पहनना शुभ होता है। जन्माष्टमी के दिन भोग में तुलसी पत्र डालना चाहिए। जन्माष्टमी के दिन लड्डू गोपाल जी की पूजा करनी चाहिए। जन्माष्टमी पर गायों की पूजा और सेवा करनी चाहिए। साथ ही जन्माष्टमी के दिन सात्विक भोजन का इस्तेमाल करना चाहिए। तो दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी आपको? अगर अच्छी लगी हो तो video को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट कर लीजिएगा और दूसरों तक पहुंचाना चाहें तो शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले video में कुछ नए बातों के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टाटा।